हेलो बच्चों, चलिए आज की क्लास में हम सीखते हैं most frequently asked distinguish test का क्वेश्चन जो chemistry class 12 boardexam में पूछता है। तो जो सबसे फ्रिक्वेंटली लगभग 99% पूछता ही पूछता है हर साल, और वो जो distinguish test का क्वेश्चन है वो है iodoform test पे। ये है iodoform test पे। तो अगर मान लो दो कंपाउंड्स है, जिस दो कंपाउंड्स में आपको डिस्टिंग्विश करना है और अगर वो iodoform test का क्वेश्चन है तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा कंपाउंड iodoform test देगा, हमें ये पता करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिर्फ ये ग्रुप पता करना है। C double bond O C H three group एक तरफ होना चाहिए, इधर चाहे कुछ भी हो, इधर चाहे कुछ भी हो, मान लो ये सी एच टू है, सी एच थ्री है, इधर कुछ भी है, आपको देखना है कि इसमें ये ग्रुप होना चाहिए। जिस कंपाउंड में ये ग्रुप है वो iodoform test देता है। एंड इसके अलावा एक और ग्रुप होना चाहिए, और वो कौन सा है, ये की, ये कीटोन है, राइट। अगर हम इसको रिड्यूस करेंगे तो ये सिंगल बॉन्ड OH अल्कोहल बन जाएगा, 2 डिग्री अल्कोहल। तो एक्चुअली में इसमें ये ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए, कौन सा, तो देखिए सी एक सी एच, यही अल्कोहल बन गया, करेक्ट है, और एक तरफ सी एच थ्री होना चाहिए, राइट। इधर चाहे कुछ भी हो, इधर चाहे कुछ भी ग्रुप प्रेजेंट हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी आर है, कुछ भी है इधर, तो C H three C H group O H group present होना चाहिए, ये ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। ऐसा वाला ग्रुप iodoform test देना है। तो किसी भी कंपाउंड में आपको देखना है कि अगर ये दो दोनों ग्रुप प्रेजेंट है तो वो iodoform test देगा। जैसे मान लीजिए अगर एग्जाम्पल हम देखना चाहें तो एक एग्जाम्पल पहला आपको डिस्टिंग्विश करने के लिए दे देगा प्रोपेन, प्रोपेनोन एंड कुछ भी एग्जाम्पल, उसमें एग्जाम्पल हम कह सकते हैं मीथेनल। तो अगर हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं प्रोपेनोन का, सो C S three C double one O C H three ये हुआ, एंड मीथेनल का अल्डिहाइड हो गया, अल्डिहाइड का फर्स्ट मेंबर। तो हम ये देख सकते हैं कि जो प्रोपेनोन है इसमें ये वाला ग्रुप प्रेजेंट है, तो ये iodoform test देगा। तो इस तरह से iodoform test देने वाले कंपाउंड्स को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Thank you.